हलो नमस्ते साथ यारू स्वागत शत पाय लाए हम्रो चैनल नेपाल इंजिनेर्स लोक्षेवा सोलोशन माय आजको वीडियो माँ वाटर सप्लाई इंजिनेडिंग को सकेंड लेक्चर माँ स्वागत शत पाय अरलाए आजको वीडियो माँ हमी डिस्कस गरनेछो जहा करा हुड कर एंचला। जुन की inadequate for the purpose of internet, similarly over estimated value will make costly उना सक्षा, तेही कारण ले चाहे population forecasting गरिन्षा, जुना, changes in the population of the city over the year occur and the system should be designed taking into account for the population at the end of design period, जुन जुन चेंजेज, population अरुको जुन चेंजेज उन्छा, जुस्तो के अब forecasting बाटा आया कोंछ, और को city बाटा वसाय शराई गरेडा आया कोंछ, तेह अरु सब एफेक्ट गर्शा, खासमा factor affecting जुन population, factor affecting जुन्षा, factor affecting changing population के के factor बाटा चाहे, population को counting चाहे, change उना सक्षा, increase due to birth, decrease due to death, or increase or decrease due to migration, increase due to annexation, तो यो चाहे, factor affecting हो, जुन जुन निकालने फर्मुला हरु छो, population forecasting को formula हरु के के सा, method हरु के के सा, तेह को बाटे मा हमी mainly discuss गर्शा, objective रच सब्जेक्टिव यो धरे important हो, यदि water supply को question हो बने, arithmetic increase method जुन्षा काश को लागे यू जुन्षा, ता खास्मा, old city, old city हरु को लागे यू जुन्षा, यो पनी सोध्या सा, कहा को लागे यो चाहे, important हो बने रा, तिस method is most applicable to large and established city को लागे चाहे, most important हो, large and established city को लागे, in this method, the increase in population from decade to decade भने को सा, जुन्षा की तेसमा, variation दिये को होन्षा question मा, जस्तो की योटा, example लिनु पर दाखेरी, यो 1930 मा एती population सा, 1940 मा एती population सा, तेसको difference सेम होनु पर्छा है, difference सेम दिये को होन्षा, यो चाहे, engineering level मा पनी यो धेरे important सा, जस्मा, initial population जस्तो की दिये को होन्षा, टाइम पिरियेड चाहे, difference बाट निकालना सकीन्षा, ते निकाली सके पछे, यो फर्मुला सा, PN is equal to P not plus of N x bar, यो चाहे, arithmetic को फर्मुला हो, जस्मा, PN चाहे, population after N decade from the present, मतलब कती साल पछी को निकालनू परने सा, ते चाहे, PN हो, P not हने को population at the present, last known census बाटा चाहे, दिये को हन्षा, P not, रा यन हने को number of decade from PN to P not, रा यन निकालने को सरी तो, शुरू को population घाटाई दिने, जुन, census मा सा, एले, डिये को चाहे, दिये को जुन्षा, P not, ते बाटा चाहे, शुरू को चाहे, घाटाई दिने, अनि, बाई 10 गर्दी दाखे, त अनि, बाई 10 गर्दी दाखे, जुन, चाहे, बाई 10 गर्दी दाखे, एक्स बार निकालने, पर शुरू मा, एक्स बार चाहे, निकालने, फर्मूला यहार दिये को स, P last minus P first by number of decade, number of decade को सरी निकालने तो year घटाने, कि last year जुन दिये को स, त्यो, minus of शुरू को by 10 गर्दी दाखे, यो चाहे, यो चाहे, एक्स बार आउछ, P last minus P first गर्णे, त्यो, number of decade को स, निकालने को लागी जुन भन्य को स, शुरू last को स, year minus of first year by 10 गर्दी दाखे, यो आया हाल था, यहान आया पाछी किये गर्णे तो, यो यो तो पहले था भई शुके को ला, year last minus of year first by 10 गर्दी दाखे, याने की difference को ती शुत्यो गर्दी दाखे, चाहे, यो एन आउछ, यो आया चाहे, एकस बार इस एकस बार इस एकल तो formula आख, P last minus of P first by number of decade, यो गर्दी दाखे, यहान चाहे, एकस बार आया हाल था, एकस बार आया चाहे, एकस बार आया चाहे, पन चाहे निकालना सजिलो भायाल था, पन is equal to P not plus of N, चाहे, कती बार्ष, कती बार्ष चाहे भाया सथयो चाहे, N into of X bar गर्दी दाखे, यो चाहे, रिक्वाइट आप्टर कती बार्ष को लागे निकालना सजिलो भाया हुँच, त्यो चाहे, अर्थमेटिक बाट यो शरी निश्किन था, अब जुमेट्रिक, तिरा जुमेट्रिक मेथड की हो, कस को लागे यो यूज हुँच, चाहे, अर्थमेटिक बाट जुमेट्रिक सिर्मेट्रिक मेथर जुम्छ, थी हुँचात का मेथड हुच, त्यो चाहेुच अंथेधिक चाहिं कोंस्टान हुन्छा। रयो मेथड धैर है अपलिकेबल हुन्छा। यहीजरू अपनि यह मेथर बात पॉपल संब्सक्राश्टिंग गरीन्छा। this method must be used with caution for when applied it may produce two large results . rapidly ground cities को लागी चाएंग शाध दाखरी जोमेट्रिकल इंक्रीज मेथाद बन्नु परछार्य यो चाएंग इक्जामना पनि सोधे को शाध जोमेट्रिकल इंक्रीज मेथाद काहा युजुन छाता अब क्या भन्ना सकिन छाता rate of growth percentage rate of growth constant rapidly ground city को लागी चाएंग जोमेट्रिकल method applyज continues on isa नाlla means population forecasting some can be ka rna ajudar जर शाकिन सा, as cities grow large there is tendency to decrease in the rate of growth. This would apply to cities with unlimited scope with expansion as the cities grow the यालि है नाटिहन चौालि है जर ऑटोछल है, है simplify ढरेकरश मेधर बेकर अंसा, in this method percentage increase in population पर डिकेड रिमेंस कोंस्टेंट होंचा पर्सेंटेज को कुरा अधाखरी तो चाहें ग्राव था पर्सेंटेज मां चाहें कोंस्टेंट होंचा जुनकी जो मेर्टिकल मेथड मां होंचा एसको फर्मुला के होता PN is equal to P not 1 प्लस R by 100 to the power N जास मां P not के होता population at the base year population at the base year होंचा जुनकी कुश्चन में गिवन होंचा रभाई 100 इन्टो प्लस 1 to the power N जान भने को थाई शाता पाय और लाए number of decade R is equal to average percentage increase in population रपी एन इस इकल to population at the nth decade रपी नट is equal to population at the base year होंचा फर्मुला हो यो चाहिं कहां युज होंचा फोर फास्ट ग्राउन्स ग्राउथ cities को लागी पनी न्यू और फास्ट ग्राउथ cities को लागी और अर्को method के साता अर्को method रहे को सा incremental increase method incremental increase method कहां युज होंचा एनि टाइप of city एसमा धिये को साथ, any type of city एसमा हरनुपर्दाखरी growth rate is assumed to be progressively increasing or decreasing depends upon the whether the average of the incremental increase in the past is positive or negative. The population for the future decade is worked out by adding the mean arithmetic increase to the last known population as in the arithmetic increase method एने कि युद दुबएग कमभाई वहरा increase in population method same to same arithmetic बाता चाहिं आजए एडगर्नुपर्षा के एडगर्नुपर्षाता the average of incremental increase, the average of incremental increase once the first decade twice the second or so on. तो युद चाहिं रहे को छ, युद चाहिं एडगरे को छ, युद चाहिं और्थमेटिकल increase जस्ती छ, तर एसमा चाहिं added the average of incremental increase, तो 1 into 1 plus 1 by 2 अनी y bar, वाइभार चाहिं कसरी निकालने तो y bar is equal to average increase, average incremental increase हो, y bar चाहिं average incremental increase in population for decade होन्छ, युद चाहिं अनी फर्मूला यहाँ छ, तेहीं example I use गरेड़, यहाँ पनी निकाले को छ, पी एल प्लस आफ, पी एफ, माइनस आफ, पी एल माइनस पी आफ of decade, minus of 1 गरेड़, यह चाहिं वाइबार निकाले को छ, बाकी सब भाइभाई भैलू नाउन छ, सेम पहलाके arithmetic method जस्तो, यह एनी type of cities को लागी चाहिं feasible छ, incremental increase method, mathematical भंदा, यह चाहिं average incremental increase चाहिं, एड गर्नु पर्ष, first decade मा जुन आऊ छ, और को चाहिं next method ति रह जादा खेरी, next method चाहिं कुन रहेको छ, नेक्स्ट method अरू जस्तो की decrease rate of growth, decrease rate of growth, changing rate of increase method तो हरू पनी छ, तो रह नोड मली यही बाटा question आए रहा हूंछ तो जुमेट्रिकल और अर्थमेटिक बाटा बढ़ी question आए रहा हूंछ, त्यो कहां युज हूंछ, त्योसको formula के हो, त्यो चाहिं rapidly growing city और percentage को कुराओ दाखेरी, पनी जुमेट्रिकल को कुरा आउछ, तो यो थिवा हम्रो method of, method of population forecasting को कुरा, method of population forecasting को कुरा भैशक दाखेरी, यो पनी लोगिस्टिक कर्व पनी छ, यो लोगिस्टिक कर्व को बारे मा हलका बुजाओ, लोगिस्टिक कर्व भननाले, when the growth of population is due to birth, death, or migration, migration are under normal situation and not subjected to extraordinary changes due to unusual situation like war, epidemic, earthquake, यस्तो situation कुमा चाहिं, लोगिस्टिक कर्व बाटा पनी निकालना सकिन छ, रो कर्वी linear method छ, in practice it is not difficult to find similar cities को लागे, difficult हुन्छ, रो जुन चाहिं, कर्वी linear method मा हुन्छ, decline growth method, ratio method होना तो धेरे method छ, तर जेनरली arithmetic and geometric increase in incremental increase method, यो चाहिं तीन वाटा method जेनरली छ, यो चाहिं आज को topic मा, population forecasting को बारे मा कुरा गरियो, अब next topic हामरो third lecture मा चाहिं, impurity in water चाहिं, केके छ, यास बाटा question धेरे आऊछ, तपा अरले पनी था श, तही बारा, वीडियो लाए like गरते, चैनल लाए subscribe गरनू हला, बेल आइकन प्रेस गरनू हला, ताकि third lecture आऊने विदिके, तपा अरले था होन्छ, कि यास बाटा question धेरे आऊने इंपोर्टेंट आऊने गर्षा, तो यासको हामी theoretical part discuss गर्षा, तो यासको theoretical part मा चाहिं, आज थर्ड लेक्चर मा चाहिं, impurities in water को बारे मा चाहिं, हामी discuss गर्षा, धन्यवाद.